नमस्कार और welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. सो 41 इयर्स का वेट फाइनली खत्म हो चुका है। India ने Germany को हराकर कंफर्म कर लिया है अपना bronze medal at the Tokyo 2020 Olympics. बहुत टाइट मैच था, Germany ने स्कोर किए 4 गोल, हमने स्कोर किए 5 goal, but in the end India won. आखिरी बार हम Olympics में हॉकी मेडल कब लेके आए थे? 1980s में। उस वक्त Olympics हो रहे थे यूएसएसआर में, एक ऐसे देश में जिसका वजूद ही नहीं बचा। It was that long ago. और यहाँ पे आप देख पाओगे ये वो सीन्स है, हमने गोल्ड मेडल जीता था 1980 में स्पेन को हराकर, मेमोरेबल विक्ट्री। और इस बार आप अगर देखो तो 2020 के समर Olympics में इन टोक्यो सबसे पहले क्वार्टर फाइनल्स में हमने हराया ब्रिटेन को। उसके बाद एक खराब मैच गया, हमारी हार हुई बेल्जियम के अगेंस्ट। बेल्जियम ने बहुत स्कोर कर लिया था, 5 गोल्स अगेंस्ट आर 2 गोल्स। उसके बाद जो Bronze मेडल का मैच था वो हम जीत गए हैं Germany को हराकर। अभी गोल्ड और सिल्वर डिसाइड होना है। गोल्ड और सिल्वर के लिए खेलेंगे ऑस्ट्रेलिया और बेल्जियम। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये है हमारी मेंस हॉकी टीम का स्क्वाड। गोलकीपर हमारे P R Sreejesh, he is from Kerala, Punjab से यहाँ पर प्लेयर आपको मिलेंगे, वेरियस स्टेट से प्लेयर आपको मिलेंगे। और अगर मैं यहाँ पे आपसे पूछूं कि इन सब प्लेयर्स में से हमारी hockey team, men's hockey team का कैप्टन कौन है, तो आई गारंटी आप में से हो सकता है कि 70 से लेकर 80% आंसर यहाँ पर ना कर पाए। हाँ, आईपीएल टीम के कैप्टन कौन है ये आपको डेफिनेटली पता होगा, मगर हमारी हॉकी टीम के कैप्टन आज के समय मनप्रीत सिंह, मिडफील्डर हैं ये। इन्होंने बहुत अच्छा हमें परफॉर्म किया है और जो गोल स्कोर किए हैं in the match against Germany ये किए गए हैं बाय Hardik Singh, हरमनप्रीत सिंह, जबकि ये एक डिफेंडर है। इन्होंने एक पेनल्टी कॉर्नर के थ्रू गोल स्कोर किया, और रुपेंद्र पाल। और Germany के अगेंस्ट जो हमारी जीत है ये इतनी स्पेशल इसलिए है क्योंकि एक बार को भारत 1-3 से पीछे था। जब भारत 1-3 से पीछे था उस वक्त सब लोगों ने मान लिया था ठीक है, डिसअपॉइंटमेंट हाथ में लगेगी, इस बार भी हम मेडल नहीं जीत पाएंगे। मगर आने वाले 7 मिनट में 4 गोल्स हुए हैं एक के बाद एक। India सीधा 1-3 से पहुंच गया 5-3 पे। ये शायद हॉकी टीम के इतिहास में one of the most memorable comebacks था। हमने यहाँ पर हार नहीं मानी। और Germany की टीम मैं आपको बता दूं बहुत स्ट्रांग है। 2016 में जो Olympics हुए थे इन ब्राजील, Germany की टीम ने जीता था bronze in both men's and women's category. तो इनको यहाँ पर ऑल टुगेदर बाहर कर देना, Germany को बिल्कुल खाली हाथ वापस भेजना और खुद यहाँ पर सिक्योर करना ए Olympic मेडल, ये एक बहुत ही स्पेशल विक्ट्री है। और यहाँ पे मैं कुछ स्पेशल लोगों को मेंशन करना चाहूंगा, जैसे कि हॉकी टीम के कोच ऑस्ट्रेलिया के ग्राहम रीड, ये खुद हॉकी प्लेयर रह चुके हैं। 1992 बार्सिलोना Olympics में इनकी टीम ने जीता था सिल्वर मेडल। बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, काफी हद तक डाउन टू अर्थ भी हैं। मैंने इनके इंटरव्यूज में कभी ये नहीं सुना कि खुद की तारीफ कर रहे हैं या फिर कह रहे हैं हमने ये कर दिया वो कर दिया। हमेशा एक लाइन ये रिपीट करते हैं, need to keep emotions in check, क्योंकि इनको पता है कि India में इमोशंस थोड़े से ज़रा आगे दौड़ जाते हैं। तो इनका कॉन्ट्रीब्यूशन काफ़ी बड़ा रहा है। और इनके अलावा मैं यहाँ पर एक पर्टिकुलर स्टेट का मेंशन करना चाहूँगा जिसने Hockey India को रिवाइव किया है, वो स्टेट है ओडिशा। ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने 2018 में डिसाइड किया कि हॉकी India का जो मेन स्पॉन्सर है ये बनेगी ओडिशा गवर्नमेंट। जी हाँ, ओडिशा सरकार ने एक मैसिव 100 करोड़ रुपए की डील साइन करी थी हॉकी India के साथ और ये कहा कि ये ओडिशा का गिफ्ट है to the rest of the country और आने वाले पाँच साल तक, मतलब कि 2023 तक ओडिशा रहेगा brand ambassador of Indian hockey. और मैं आपको ये बता दूं, ओडिशा गवर्नमेंट सामने तब आई थी जब सहारा, जो इससे पहले इनका स्पॉन्सर था, वो पीछे हट गया था और उन्होंने कहा कि हम अभी के लिए स्पॉन्सर नहीं बन सकते of the Indian hockey team. उसके बाद आई ओडिशा गवर्नमेंट। और इतना ही नहीं है, इन्होंने फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करी है हॉकी टीम को। और पिछले कुछ सालों में आप अगर देखो तो ओडिशा ने बहुत इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट्स भी होस्ट किए हैं। For example F I H men series finals, Olympic hockey qualifiers of 2019, F I H pro league of 2020 और अभी जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप होना है इसका जो 2023 एडिशन है ये भी होस्ट करेगा भारत। ये वर्ल्ड कप होने वाला है ओडिशा में। तो ये देखिए एक लेगेसी बन चुकी है ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक की। इनसे पूछा गया कि आप हॉकी को इतना सपोर्ट क्यों करते हैं, उन्होंने ये कहा कि बचपन में हम खेलते थे ये game, it is close to our heart और हम लोग चाहते थे कि हमारी जो हॉकी टीम है इसका वापस रिवाइवल हो। क्योंकि देखिए 1950 से लेकर 1960s तक मैं कहूँगा हमारी hockey team was the best in the world. Australians, Europeans हमारे आसपास भी नहीं आते थे। हमारा मेन कंपटीशन होता था सिर्फ पाकिस्तान के साथ। उसके बाद से India और पाकिस्तान दोनों कंट्रीज की हॉकी बहुत ज़्यादा गिरी है। पाकिस्तान भी बहुत ही लंबे समय से हॉकी में मेडल नहीं जीत पाया। लास्ट टाइम पाकिस्तान ने हॉकी में मेडल जीता था वो था 1992 बार्सिलोना Olympics में। उसके बाद से हमने ये देखा है कि हॉकी में फंडामेंटली चेंज आया है। हॉकी पहले पहले होती थी बहुत ज़्यादा स्किल ड्रिवन, ड्रिबलिंग का काफ़ी वहाँ पे रोल होता था। ड्रिबलिंग में इंडियन प्लेयर्स और पाकिस्तानी प्लेयर्स काफ़ी अच्छे होते थे। बाद में यूरोपियंस ने ऑल टुगेदर गेम चेंज कर दिया जब इन्होंने यहाँ पे इंट्रोड्यूस करी स्पीड एक्सेलरेशन। इन्होंने स्ट्रैटेजी ये बनाई कि बस बॉल लेकर स्प्रिंट करो, आगे जाओ और नेट्स में पावर शॉट्स मारो। वहां पर यूरोपियन और ऑस्ट्रेलियन प्लेयर काफ़ी हद तक भारी पड़ गए इंडियन और पाकिस्तानी टीम्स पर। तो उस स्टेज से आज के समय एक रिवाइवल करना एक बहुत ही ज़रा बड़ी बात है। और इस पूरी जर्नी में हमने देखा है कि ओडिशा को भी यहाँ पर आज के समय लोग प्रॉपरली रिकॉग्नाइज कर रहे हैं as the sports city. Actually Odisha की जो कैपिटल है भुवनेश्वर, उसको आज के समय प्रॉपरली लोग रिकॉग्नाइज कर रहे हैं दिल से that this is the sports city of India. मगर मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि अभी हमारी जर्नी खत्म हुई नहीं है in the world of hockey. अभी आप अगर F I H world ranking देखो तो भारत यहाँ पे है रैंक थ्री पर, रैंक टू पे है बेल्जियम, रैंक वन पे है ऑस्ट्रेलिया। इवेंचुअली हमें हमारी हॉकी टीम को इतना बढ़िया करना है कि ये रैंक वन पे आ जाए, हम वापस रिक्लेम करें अपना थ्रोन। ऑफ कोर्स इस पे मेहनत लगेगी, बट I am sure आप सबकी भी अब भूख बढ़ चुकी होगी। आप सब लोग यहाँ पर अब कहेंगे कि 2024 के जो Olympics होंगे इन फ्रांस, वहां पर हमको चाहिए गोल्ड इन हॉकी।
और फाइनली मैं यहाँ पे आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पे लोकेटेड है? मैंने काफ़ी बार कहा यहाँ पर F I H, F I H की रैंकिंग, एफ I H का वर्ल्ड कप। तो यहाँ पर जो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन है इसके हेडक्वार्टर्स आपको कहाँ पर मिलेंगे? ये आपकी ऑप्शन है स्विट्जरलैंड, Germany, बेल्जियम या फिर ऑस्ट्रेलिया। कमेंट सेक्शन में करो आंसर। बहुत ईजी क्वेश्चन है, all of you can answer it. और इसका सही आंसर PDF में आपको मिल जाएगा। मैं इसका आंसर नहीं दूंगा क्योंकि really it is that easy. आप गूगल करके भी इसका आंसर निकाल सकते हैं, मगर कोशिश करिएगा इनिशियली कि बिना सर्च किए, बिना गूगल किए आप इसका आंसर अटेम्प्ट करें। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy का कॉम्बो ऑफर अवेलेबल है फॉर यूपीएससी। सीधा कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको लिंक मिलेंगे यूपीएससी, सीएसई प्लस या आइकॉनिक, यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं कॉम्बो पैकेज। कॉम्बो पैकेज का यहाँ पे फायदा आपको ये मिलेगा कि एक सिंगल परचेज में आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी यहाँ पे आप कर पाएंगे। ये कोर्सेज अलग-अलग परचेज करोगे, ten to fifteen thousand rupees आपको वैसे ही पे कर रहे होंगे एक्स्ट्रा। कॉम्बो पैकेज में यहाँ पे आपके पैसे सेव होते हैं। उसके अलावा आपको मिलेगा यहाँ पर एडिशनल डिस्काउंट अगर आप यूज़ करते हैं यहाँ पर promo code PD10, the prices will fall even more. So use the code PD10 and save money. इन कोर्सेज की जो क्लासेस हैं बाय द वे ये आप देख पाएंगे फोन पे, टैबलेट पे, कंप्यूटर पे, wherever you want. So use the code PG10 and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.